सुप्रभात बच्चों, आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने घर में स्वस्थ होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के माध्यम से आज आपको पुनः काकी नामक कहानी का शेष भाग प्रस्तुत कर रही हूँ। आपने पहले भाग में काकी के इस कहानी को सुना था और पढ़ा था। आज उसके अगले भाग को आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, जिसे ध्यान से सुनिएगा और फिर पुनः उसे पढ़ना। हाँ बच्चों, फिर हम कहानी प्रारंभ करते हैं। इस कहानी को लिखा है श्री श्यामशरण गुप्त जी ने। बच्चों, भोला एक समझदार दोस्त है श्यामू का और भोला और श्यामू के बीच में अच्छी दोस्ती है। अब यहीं पर भोला और श्यामू अपनी उस काकी माँ को बुलाने के लिए कुछ विशेष प्रयास करते हैं, तो उसके बारे में आइए हम आगे पढ़ते हैं। भोला श्यामू से अधिक समझदार था। उसने कहा, बात तो बहुत अच्छी सोची, परंतु कठिनाई है। यह डोरी पतली है, इसे पकड़कर काकी उतर नहीं सकती, इसके टूट जाने का डर है। पतंग में मोटी रस्सी हो तो सब ठीक हो जाए। श्यामू गंभीर हो गया। मतलब यह बात लाख रुपए की सुझाई गई, परंतु कठिनाई यह थी कि मोटी रस्सी कैसे मंगाई जाए। पास में दाम नहीं और घर के जो आदमी उसकी काकी को बिना दया मया के जला आए हैं, वे इस काम के लिए कुछ देंगे नहीं। उस दिन श्यामू को चिंता के मारे बड़ी रात तक नींद नहीं आई। पहले दिन की तरह तरकीब से दूसरे दिन फिर उसने पिता के कोट से एक रुपया निकाला, ले जाकर भोला को दिया और बोला, देख भोला, किसी को मालूम न होने पाए, अच्छी अच्छी दो रस्सियाँ मंगा दे। एक रस्सी छोटी पड़ेगी, जवाहिर भैया से मैं एक कागज पर काकी लिखवा लूँगा, नाम लिखा रहेगा तो पतंग ठीक उन्हीं के पास पहुँच जाएगी। दो घंटे बाद प्रफुल्ल मन से श्यामू और भोला अंधेरी कोठरी में बैठे हुए पतंग में रस्सी बांध रहे थे। अकस्मात उग्र रूप धारण किए हुए विशेश्वर शुभ कार्य में विघ्न की तरह वहां जा घुसे।
भोला और श्यामू को धमका कर बोले, तुमने हमारे कोट से रुपया निकाला है? भोला एक ही डांट में मुखबिर हो गया। बोला, श्यामू भैया ने रस्सी और पतंग मंगाने के लिए निकाला था। विशेश्वर ने श्यामू को दो तमाचे जड़कर कहा, चोरी सीखकर जेल जाएगा? अच्छा, तुझे आज अच्छी तरह बताता हूँ। कहकर कई तमाचे जड़े और कान मलने के बाद पतंग फाड़ डाली। अब रस्सियों की ओर देखकर पूछा, ये किसने मंगाई? भोला ने कहा, इन्होंने मंगाई थी। कहते थे, इससे पतंग तान कर काकी को राम के यहाँ से नीचे उतारेंगे। विशेश्वर हतबुद्धि होकर वहीं खड़े रह गए। उन्होंने फटी हुई पतंग उठाकर देखी, उस पर चिपके हुए कागज़ पर लिखा था, काकी। बच्चों, इस प्रकार यह कहानी यहीं पर समाप्त होती है। किंतु इस कहानी के माध्यम से लेखक ने एक अबोध बालक के मन में उसकी माँ के प्रति गहरी संवेदना को प्रकट किया है, जो एक बच्चा अपनी माँ से दूर होकर बिलख रहा है और अपनी माँ को याद कर रहा है, उसके बारे में यहाँ पर लेखक ने बहुत ही मार्मिक ढंग से वर्णन किया है।